हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ kadhai paneer की रेसिपी, जिसके लिए मैंने ये प्याज ले लिए हैं। प्याज मैंने दो तरीके के लिए हैं, एक को लंबा लंबा काटा है और एक को जो उसकी लेयर्स होती हैं प्याज की वैसे नहीं काट लिया है और कैप्सिकम काटा है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है और मैं पनीर काट रही हूँ। ये दो पनीर के जो शायद 200 ग्राम के होते हैं वो हैं दो। मैं इसमें से थोड़ा सा बचाऊँगी सुबह में पनीर की सैंडविच बनाने के लिए, और उसकी रेसिपी आप लोग ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इजी तरीके से मैं बनाऊँगी। तो बस यहाँ पे मैंने ऑयल रख दिया था गरम करने के लिए, मस्टर्ड ऑयल। उसमें मैं डाल रही हूँ प्याज और मैंने कर दिया है चिमनी की लाइट ऑन, क्योंकि मुझसे किसी ने बोला था आपकी उसमें लाइटिंग कम रहती है। तो लाइटिंग मेरे लिए सफिशिएंट रहती है ऊपर जो लगी है, बट शायद कैमरा में पिकअप नहीं हो पाता, इसलिए आप लोगों को कम लगती हो। तो यहाँ पे मैंने अनियन डाल दिया है। उसके बाद मैं फ्राई करूँगी ये कैप्सिकम। और जब तक कि हमारा ये अनियन और कैप्सिकम हो रहा है तब तक मैं ये पनीर, देखिए मैंने इतना बचा लिया था, तब तक मैं ये पनीर को इसमें चिली डाल के और थोड़ा सा नमक डाल के इसको मैं फ्राई करूँगी, जिससे कि थोड़ा सा जो पनीर का फीका फीका टेस्ट है उसमें सॉल्ट सॉल्टेड पनीर हो जाए। और बस हल्का सा ही फ्राई करूँगी। वैसे जनरली मैं फ्राई नहीं करती हूँ, लेकिन इस रेसिपी में मैं फ्राई कर रही हूँ। तो बस यहाँ पे मैं कैप्सिकम और इसमें भी थोड़ा सा सॉल्ट और ब्लैक पेपर डालूँगी क्योंकि अच्छा टेस्ट आ जाता है इससे। और उसके बाद जब आपकी वेजिटेबल 50 परसेंट कुक हो जाए उसके बाद आप इसको निकाल लीजिए, बाकी का हम ग्रेवी में पका लेंगे। और अब मैं इसके बाद यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा ऑयल, मस्टर्ड ऑयल। उसमें मैं डालूँगी जीरा और लहसुन, और जीरा लहसुन मैं मैं कट करके डाल दूँगी, बाकी का पिस जाएगा। मैं बड़ा बड़ा इसलिए काट रही हूँ क्योंकि हम ये ग्रेवी को पीसेंगे, मतलब ये जो मसाला मैं भून रही हूँ उसको पीसेंगे भूनने के बाद। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अदरक। अदरक और लहसुन को जब थोड़ा सा पक पक जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। और प्याज डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे, पहले मैं प्याज डालती हूँ, एक मिनट रुको, आपको साथ साथ बताती जाती हूँ। ये प्याज जो मैंने लंबा लंबा काट के रखा था वो डाल दिया इसमें, और प्याज भी थोड़ा सा भुन जाए उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च और इसी में डाल दूँगी मैं काजू और टमाटर। तो पहले प्याज भुनने का हम वेट करेंगे, जब प्याज भुन जाएगी इसके बाद मैं डालूँगी हरी मिर्च। और देखिए आपके सामने हरी मिर्च, हरी मिर्च ना मैं कभी भी ऐसे हाथ से चाकू से नहीं काटती हूँ, मैं हमेशा नाई ये सीज़र से काटती हूँ क्योंकि मेरे हाथ में ना जलन होने लगती है और मुझे लगता है काफ़ी लोगों को होती होगी, प्लीज़ बताइएगा किस किस को होती है। तो अब मैंने यहाँ पे प्याज हो चुका है हमारा, अब मैं डाल रही हूँ टमाटर। और टमाटर का मैं ना ये जूस डाल रही थी इसके अंदर तो वो कैप्सिकम चला गया। <laughs> तो बस इसको मैं अब अच्छे से भून लूँगी जब जब तक हमारे टमाटर ये सॉफ्ट ना हो जाएं। और इसी में मैं डाल दूँगी काजू। काजू का पैकेट रखा है जो, वो मैंने इसमें डालने के लिए रखा है। तो बस चार पाँच पाँच छः काजू डालूँगी। और वहाँ पे मैंने साइड में तवा रख लिया है नॉन स्टिक ये फ्राई करने के लिए पनीर को। जनरली मैं फ्राई करती नहीं हूँ अपने बाकी की पनीर रेसिपीज़ में, इसमें कर रही हूँ क्योंकि आज मेरा मन हुआ कि थोड़ा चेंज करके बनाती हूँ तो मैंने फ्राई कर लिया। और बस इसको हम पीस लेंगे ये ग्रेवी को। जितना आपको स्मूथ पीसना है ना, जितना आप स्मूथ पीसोगे उतना अच्छा होगा। और बल्कि आप स्टेन कर लो इसको ना स्मूदी को। अगर आपको बिल्कुल सिल्की ग्रेवी चाहिए बाहर की जैसी तो वो लोग क्या करते हैं, स्टेन कर लेते हैं। बट हम मैं घर में बना रही हूँ, मेरा कोई ऐसा चैनल, रेसिपी का चैनल नहीं है, तो मैं ऐसे ही डालूँगी। आपको चाहिए तो आप इसको छान सकते हो ये ग्रेवी को, तो जो बड़ा बड़ा चीज़ है ना वो निकल जाएगी और एकदम आपकी सिल्की ग्रेवी बनेगी स्मूदी। तो यहाँ पे मैंने फिर से ऑयल ले लिया है थोड़ा सा और उसमें डाल दिया है दा ये तेज़ पत्ता और दालचीनी थोड़ी सी। अगर आपको दालचीनी का टेस्ट पसंद नहीं आता है तो मत डालिएगा, क्योंकि मुझे मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है दालचीनी, लेकिन मुझे थोड़ा सा चेंज करना था अपनी सब्ज़ी में। रेगुलर सब्ज़ी खा खा के मैं बोर हो गई थी नॉर्मल, तो मुझे थोड़ा चेंज करना था, मैंने चेंज कर दिया। और यहाँ पे मैंने डाली है कश्मीरी मिर्च थोड़ी सी और डाल दिया है ये ग्रेवी पेस्ट मतलब। तो यहाँ पे मैंने एक ही कढ़ाई में सारे काम कर लिए, आप भी कर सकते हो अपनी अपनी मेहनत बचाने के लिए। तो बस इस इस ग्रेवी को हम अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पे मैंने ये जो बचा हुआ होता है जार में से वो निकाल लिया है। थोड़ा सा कंजूसी भी कर लेते हैं ना हम लोग, हम हाउस वाइफ्स <laughs> ज़्यादा ही लोग, सभी लोग करते होंगे जो जार में चिपका हुआ रहता है। तो बस इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। और यहाँ मैंने डाला है हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला। हल्दी बहुत थोड़ी सी डाली क्योंकि हमें कलर पीला नहीं चाहिए, हमें कलर नॉर्मल चाहिए, जो हमने कश्मीरी मिर्च का थोड़ा सा डाला है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शाही पनीर, थोड़ा सा शाही पनीर का मेरे पास पैकेट पड़ा था वो, तो अच्छा टेस्ट आया था इससे भी। और यहाँ पे देखो किंशु उचक रहा है, देख रहा है आके बार बार कि मम्मा पनीर, इसको पनीर बहुत पसंद है। हमारे यहाँ पे सभी लोगों को पनीर बहुत पसंद आता है। तो बस यहाँ पे मैंने डाल दिया है वो जो हमने अभी फ्राई किया था इससे पहले फर्स्ट ये कैप्सिकम और वो प्याज, तो वो डाल दिया है, वो पक जाएगा थोड़ा सा। तो हम डालेंगे इसमें पनीर अपना। और ये देखिए ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। आप अपनी ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं, गाढ़ी पतली जैसे भी आपको पसंद है। हमें थोड़ी सी गाढ़ी थिक ग्रेवी पसंद है तो मैं थिक ही बनाऊंगी। और यहाँ पे मैंने अपना डाल दिया है पनीर। और पनीर डालने के बाद मैं डाल रही हूँ नमक, क्योंकि नमक मैं लास्ट में डालती हूँ तो नमक डाल दिया है। वैसे मैं सब्ज़ी में बीच में भी डाल देती हूँ नमक, लेकिन अभी पनीर में मैंने लास्ट में डाला है। और मैं डाल रही हूँ कस्तूरी मेथी और धनिया। तो मैं आपको दिखाती हूँ फाइनल लुक मेरी सब्ज़ी का। तो ये है मेरी सब्ज़ी का फाइनल लुक। आप लोग बताना कैसी लगी कमेंट करके। हेलो एवरीवन, तो बस डिनर हम लोगों का हो गया है और अब मैं जा रही हूँ सोने। अनुराग और किंचू सो चुके हैं। कल किंचू की क्लास है तो मैं जल्दी सुला देती हूँ उसको, साढ़े आठ से साढ़े आठ तक मैं उसको रेडी कर देती हूँ। तो बस किंचू और अनुराग सो चुके हैं, अब मैं जा रही हूँ सोने, अपना काम हम सब फिनिश करके। और आ, मैंने रेसिपी आप लोगों को दिखाया है मैंने आज क्या बनाया था। और अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को, रेसिपी क्या, अगर आप लोगों को कुछ भी मेरे व्लॉगिंग में पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे।
तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय टेक केयर, नई रेसिपी और नए व्लॉग के साथ। Bye everyone.